तो चलिए दोस्तों, आज हम 8 अक्टूबर को हुए railway group D के पेपर का रिवीजन कर लेते हैं। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला प्रश्न है, चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी कौन था? तो इसका आंसर है बिंदुसार। तो इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस बनते हैं वो भी मैं आपको साथ साथ बताता जाऊंगा। तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, तो आप चिंता मत करिए, आप बस आराम से वीडियो को देखते रहिए। क्या पता इनसे रिलेटेड कोई प्रश्न आपके नेक्स्ट एग्जाम्स में पूछ लिया जाए, तो ये क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट्स होने वाले हैं। तो चलिए देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी बिंदुसार था, जो 298 ईस्वी पूर्व में मगध की राजधानी पर गद्दी पर बैठा था। सम्राट अशोक किसके पुत्र थे? वो बिंदुसार के पुत्र थे। और मौर्य वंश की स्थापना किसने की थी? यह चंद्रगुप्त मौर्य ने ही की थी 345 ईस्वी पूर्व में। इसके बाद अगला प्रश्न था, मुद्रा राक्षस की रचना किसने की थी? तो मुद्रा राक्षस की रचना विशाखदत्त के द्वारा की गई थी। और किस राजा की कहानी मुद्रा राक्षस नाटक का विषय है? तो चंद्रगुप्त मौर्य है, उन्हीं की कहानी है। इसके बाद है, मछली के हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? तो मछली के हृदय में 2 कोष्ठक होते हैं। मछली एक मत्स्य वर्ग का प्राणी है, इसके हृदय में 2 कक्ष होते हैं। एम्फीबिया वर्ग के प्राणी जैसे मेंढक होते हैं, उनके हृदय के अंदर 3 कक्ष होते हैं। और मनुष्य के हृदय में 4 कक्ष होते हैं और पक्षियों के हृदय के अंदर भी 4 ही कक्ष होते हैं। ठीक है, तो इनका भी आप ध्यान रखिए। तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं, बिना बुझा हुआ चूने का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका रासायनिक सूत्र होता है CaO, जिसे कैल्शियम ऑक्साइड भी बोलते हैं। इसके बाद बुझा हुआ चूने का रासायनिक सूत्र है CaOH2 और इसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी बोलते हैं। विरंजक चूर्ण जिसे ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं, किसे गुजार कर तैयार किया जाता है? यह बुझे हुए चूने पर से क्लोरीन को गुजार कर तैयार किया जाता है। उसके बाद ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र क्या है? तो ये है CaOCl2। ठीक है, इसके बाद जो भिजा हुआ चूना होता है वो CaO बोला जाता है और चूना प्लस पानी होता है इसके अंदर। जब ये भुजा हुआ चूना बनता है तो यहाँ पर ये बन जाता है CaO plus H2O और ये बन जाता है CaOH2 calcium hydroxide. और बुझा चूना होता है, इसमें क्लोरीन होता है, तो यह ब्लीचिंग पाउडर बन जाता है। तो इसका आप देख सकते हैं CaOH2 plus Cl2 बराबर CaCOL2 plus H2O हो जाता है। इसके बाद है नीला थोथा यानी कि नीला कसीम किसे कहते हैं? तो यह होता है कॉपर सल्फेट, जिसका रासायनिक सूत्र होता है CuSO4.5H2O। इसके बाद हरा थोथा किसे कहते हैं? उसे फेरस सल्फेट को कहा जाता है। इसका रासायनिक सूत्र FeSO4.7H2O होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, विभवांतर का SI मात्रक क्या है? तो इसका SI मात्रक वोल्ट है। इसके बाद अगला प्रश्न है, रघुवंशम के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता हैं कालिदास।
कुमार संभव एवं अभिज्ञान शाकुंतलम के जो रचनाकार हैं वो भी कालिदास ही हैं। इसके बाद है खेल प्रशिक्षणों को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो यह द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है जो सन 1991 से दिया जा रहा है। और द्रोणाचार्य पुरस्कार 2018 जो है वो देखिए इनको दिया गया है सूबेदार चेंदा अचैया कुटप्पा जिन्हें मुक्केबाजी में दिया गया है, विजय शर्मा को भारोत्तोलक में दिया गया है, तारक सिन्हा को क्रिकेट में दिया गया है, जीवन कुमार शर्मा को जूडो में दिया गया है, ए श्रीनिवास राव को टेबल टेनिस में दिया गया है और VR Bidu को एथलेटिक्स में दिया गया है और सुखदेव सिंह पन्नू को एथलेटिक्स में ही दिया गया है। इसके बाद चीन के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? तो ये हैं ली कुचियांग। चीन के वर्तमान जो राष्ट्रपति हैं वो हैं शी जिनपिंग और चीन की जो राजधानी है वह बीजिंग है और जो करेंसी है वो युआन है। इसके बाद एक प्रश्न आ रहा था कि पक्षी के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो ये मैंने बता ही दिया है, 4 होते हैं और मछली के हृदय के अंदर 2 होते हैं। ठीक है, तो इसका ध्यान रखिए। इसके बाद है पंचतंत्र की कहानियाँ, ये किसके द्वारा लिखी गई हैं? तो पंचतंत्र की कहानियाँ विष्णु शर्मा के द्वारा लिखी गई हैं। और कामसूत्र है वात्स्यायन के द्वारा लिखा गया है, बुद्ध चरित्रम अशोक घोष के द्वारा लिखा गया है, कादम्बरी बाण भट्ट के द्वारा लिखी गई है, पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखी गई है और अष्टाध्यायी पाणिनि के द्वारा लिखी गई है। तो इन्हें ध्यान रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अष्टाध्यायी तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी पेपर में पूछी जाती है, SSC HSC के अंदर भी काफ़ी बार आता है। इसके बाद अगला प्रश्न है वन इंडिया गर्ल पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हैं चेतन भगत। इसके बाद उत्तराखंड के वर्तमान राज्यपाल कौन है? वो हैं बेबी रानी मौर्य। और उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। इसके बाद ध्वनि की चाल सबसे अधिक किस में होती है? तो यह स्टील में होती है। इसके बाद ध्वनि की चाल सबसे अधिक ठोस में, उसके बाद द्रव में और उसके बाद गैस के अंदर होती है। तो इन चीज़ का भी ध्यान रखिए। इसके बाद है निर्वात में ध्वनि की चाल कितनी होती है? 0 होती है। और वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। इसके बाद है किसी आवर्त का आखिरी तत्व क्या होता है? तो वो होता है अक्रिय गैस। प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य क्या होता है? वो होता है एक क्षार धातु। इसके बाद है फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो वो होता है एसिटिलीन का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद है फलों को प्राकृतिक रूप से पकाने वाला हार्मोन कौन सा है? तो वो है एथिलीन। इसके बाद फिटकरी का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो वो है K2SO4.Al2SO4 3.24H2O। इसके बाद रासायनिक नाम इसका क्या है? वो है पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट। इसके बाद है ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड को कौन सी सागर अलग अलग करती है? तो वो है तस्मान सागर। उसके बाद है येलोस्टोन नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो यह USA के अंदर है। विश्व का प्रथम नेशनल पार्क जो था वो येलोस्टोन नेशनल पार्क ही था। इसके बाद है देवेंद्र झाड़िया किस खेल से संबंधित हैं? तो ये भाला फेंक से संबंधित है। देवेंद्र झाड़िया किस राज्य से बिलोंग करते हैं? तो ये राजस्थान राज्य से बिलोंग करते हैं। इसके बाद है यहाँ पर कुछ और प्रश्न हम देख लेते हैं। पौधों में जैव पदार्थों का वहन किसके माध्यम से होता है? तो ये होता है फ्लोएम के द्वारा। ये जैव नहीं है, जैव है, जैव पदार्थों का वहन, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, शरीर का घाव किस विटामिन से जल्दी भर जाता है? तो वह है विटामिन सी के कारण। और जो रक्त का थक्का बनता है वो विटामिन के के कारण बनता है। इसके बाद है सिक्किम राज्य के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? वो हैं AR Rahman. इसके बाद है DNA bank पशु के लिए कहाँ स्थापित किया जा रहा है? यह उत्तर प्रदेश में स्थापित किया जा रहा है। इसके बाद है 2018 पद्म विभूषण किसे दिया गया है? तो ये इलिया राज गुलाम, मुस्तफ़ा खान और परमेश्वरन को दिया गया है। पेपर के अंदर इनमें से कौन सा आ रहा था ये अभी कंफर्म नहीं है, फिर भी आप इन तीनों को याद कर लीजिए, इनमें से कोई सा भी आ जाए तो आप आसानी से उसे सोल्व कराएंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है, ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा इस्पात यानी कि ठोस में होता है, सबसे कम वायु यानी कि गैस में होता है और बिल्कुल भी नहीं होता है निर्वात के अंदर, ठीक है। इसके बाद है बॉक्साइट किसका महत्वपूर्ण अयस्क है? तो यह एल्यूमिनियम का महत्वपूर्ण अयस्क है। इसके बाद है खाने का सोडा यानी कि बेकिंग पाउडर, इसका रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसे NaHCO3 भी बोलते हैं। इसके बाद है सिद्धार्थ प्रताप सिंह किस खेल से संबंधित है? तो ये बैडमिंटन से संबंधित है। इसके अलावा कुछ और क्वेश्चन है वो हम देख लेते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन कर लिया, ये भी कर लिया हमने, ये भी कर लिया है, ये भी कर लिया है, ये कर लिया है। ये देखिए यूएस ओपन 2017 में सिंगल के विजेता कौन थे? तो वो थे राफेल नडाल। इसके बाद हम देख लेते हैं 2017 चेस चैंपियन कौन है? तो वो हैं टेन जजोयोगी। इसके बाद केरल के मुख्यमंत्री कौन है? तो वो हैं पिनाराई विजयन। इसके बाद ये हमने कर लिया। और डेल के CEO कौन है? तो ये हैं मिचेल एस डेल। इसके बाद रोम किस नदी के किनारे बसा है? यह टाइबर नदी के किनारे है। इसके बाद 2017 मराठी बेस्ट मूवी का पुरस्कार किसे मिला है? यह मिला है कच्चा नींबू को। इसके बाद ये हमने कर लिया, ये हमने कर लिया। और ये देखिए कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? तो वो होती है मटर की फसल, ठीक है। इसके बाद है लाल और हरे प्रकाश में किसकी तरंग सबसे अधिक होती है? तो यह लाल की होती है। इसके बाद है सुल्तान अजलन शाह हॉकी का खिताब किसने जीता है? तो यह ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। इसके बाद स्टील की कठोरता प्राप्त करने के लिए इसमें क्या बढ़ाया जाता है? तो कार्बन की मात्रा बढ़ाई जाती है, क्योंकि कार्बन कठोर होता है। इसके बाद है हिमालय दर्शन योजना कहाँ चलाई गई है? तो यह उत्तराखंड में चलाई गई है। इसके बाद मायोपिया रोग किससे संबंधित है? तो यह आंखों से संबंधित है। इसके बाद हृदय के रक्त पंप करने की क्षमता कितनी होती है? तो यह होती है 4.5 लीटर प्रति मिनट। इसके बाद क्रुक्स कांच का संघटक क्या है? तो यह है सेरियम ऑक्साइड सिलिका। इसके बाद है कोशिका भित्ति किस में पाई जाती है? तो यह पादप कोशिका में पाई जाती है। इसके बाद प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2017 में भारत की रैंकिंग कितनी है? तो यह है 136वीं। इसके बाद भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? सन 1905 में की गई थी। इसके बाद है विभवांतर किसके द्वारा मापा जाता है? तो यह वोल्टेज के द्वारा मापा जाता है। और ये हमने कर ही लिया, दो होते हैं। और एक प्रश्न इस प्रकार से आ रहा था कि अगर किसी चीज़ पर 5 न्यूटन बल लग रहा है तथा दूरी 4 मीटर है तो टॉर्क्यू इसका क्या होगा? तो हम क्या करेंगे, 5 और 4 को गुना कर देंगे तो 5 4 20 nm हो जाएगा, ठीक है, 20 nm। इसके बाद है थैलोफाइट पौधे जगत में किसे कहते हैं? तो ये शैवालों को कहा जाता है। इसके बाद है पौधे के जड़ या तना के सिर पर कौन सा ऊतक होता है? तो यह होता है मेस्ट्रोमेटिक्स टिश्यूज। इसके बाद भार का फार्मूला क्या होता है? m गुणा g। इसके बाद है वेलोसिटी ऑफ साउंड कहाँ ज़्यादा होती है? तो यह स्टील के अंदर ज़्यादा होती है। इसके बाद वेलोसिटी ऑफ साउंड कहाँ पर कम होती है? गैस के अंदर कम होती है। इसके बाद है ध्वनि की चाल कहाँ नहीं होती है? निर्वात में, तो ये तो हमने कर ही लिया है। इसके बाद है कि 2, 8 और 3 इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास आवर्त सारणी में किस ग्रुप में आएगा? तो ये तीसरे ग्रुप में आएगा। और इसके बाद 2, 8, 9 इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आवर्त सारणी में किस ग्रुप में आएगा? तो ये पहले ग्रुप में आएगा। तो ये काफ़ी सारे प्रश्न जो आवर्त सारणी से आ रहे हैं, इनका आप विशेष तौर पे ध्यान रखिए। एक शिफ्ट के अंदर कम से कम 4 या 5 क्वेश्चंस आपको आवर्त सारणी के मिल जाएंगे, तो इसे प्लीज़ आप ज़रूर याद करके जाइए अच्छे तरह से, ठीक है। इसके बाद है आवर्त सारणी में आवर्त का आखिरी तत्व कौन सा है? वो है अक्रिय गैस। इसके बाद है पहला लिखित संविधान किस देश का था? तो वह अमेरिका का था। इसके बाद है स्कैनर उपकरण में किसका प्रयोग होता है? तो ये है लेजर किरणों का प्रयोग होता है। तो ये थे दोस्तों रेलवे ग्रुप डी के जो 8 अक्टूबर को फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट में जीके क्वेश्चन हुए थे, वे सभी के सभी। तो मैं अपनी वीडियो के अंदर आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लाने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको अलग अलग वीडियो ना देखनी पड़े। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। जल्दी ही मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।